युक्रेन ने रूस के किस नए शेहर पर हमला किया और युक्रेन की कौन से शेहर पर रूस ने कबज़े का किया है दावा। देखिए रूस युद्ध की नौ बड़ी ख़बर है। ये तस्वीर रूस के तेवर शेहर के हतियार डिपो में लगी आग की है। बीती रात यूखरेन ने ड्रोन अटेक किया जिसकी वज़ा से डिपो में भी शनाग लग गए। हमले में आसपास की कई इमारतों को भी नुकसान पहुंचा है। रूसी मीडिया के मताबिक आसपास के स्कूलों को फिलहाल बंद कर दिया गया है। जेपोरीजिया इलाके में रूस के हमले में दो लोग मारे गए और पाँच घायल हुएं। स्थानी प्रशासन के मताबिक रूस ने सूमी में चार मिसाइलों से एनरजी इंफरस्ट्रक्चर पर अटेक किया। हमले की वज़े से इलाके में बिजली आपूर्ती बाधित हो ताब एक रूस के 51 ड्रोन में से 34 को मार गिराया गया है। डोनिस्क में यूकरिनस्क शेहर पर रूस ने कबजे का दावा किया है। रूसी मीडिया के हवाले से ये खबर रिपोर्ट की गई है। यूकरिन की तरफ से इस बारे में कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई है। हा करने की तैयारी की है। माइन क्लियरिंग वाहन का किया जा रहा है। रूस लगातार कुर्सक से युक्रेनी सैनेकों को पीछे धकेलने की कोशिश कर रहा है इस सिलसले में रूस ने युक्रेनी सैनेकों के ठिकाने पर ड्रोन अटेक किया है दावा किया जा रहा है कि ड्रोन हमले में कई युक्रेनी सैनेक घायल हुए है कुर्स की सीमा पर यूकरेन के सैन्य उपकरणों पर रूस ने ड्रोन से अटेक किया है रूस ने दावा किया है कि हमले में यूकरेन के दस सैन्य वाहन नष्ट हो गए है किसी सैनिक के मारे जाने की खबर नहीं है खारकियों में युकरिन के सिना ने ग्रांड ओफरेशन के तवटान रूसी ठिटडानों पर हमला किया है खार्कियों के कामी काजें ड्रोन के तबाह होने के दावा किये जा रहा है यूक्रेन ने रूसी ठिकाने पर जबर्दस फाइरिंग किये है हमले में रूस के कामिकाजे ड्रोन के तबाह होने के दावा किया जा रहा है वहीं एक अन्य हमले में यूक्रेन ने रूसी सेनिकों पर ड्रोन से हमला किया हमले के दवरान रूसी श्रिकानों पर ग्रनेट गिराए गए